जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी। आप सबका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Studykar पर। ज्योग्राफी की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम लाए हैं आप सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट 25 MCQs। ये हमारी वीडियो का पार्ट फोर्थ है। इसके पहले पार्ट फर्स्ट, सेकंड, थर्ड हो चुका है, जिसमें हम 75 MCQs डिस्कस कर चुके हैं और आज के पार्ट फोर्थ के MCQs मिला के 100 MCQs आपके सामने डिस्कस कर चुके हैं, जो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए तो हम पार्ट फोर्थ का फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें। वीडियो के लास्ट में आप सभी के लिए एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रखा गया है, जिसका आप आंसर वीडियो के खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में देंगे। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, हिमालय की सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी कौन सी है? आपकी ऑप्शन है काली, शिवालिक, देहरादून या कुमायूं। इसका सही आंसर है शिवालिक। उप हिमालय पर्वत श्रृंखला है जो तीस्ता नदी सिक्किम से 1600 किलोमीटर लंबी है। उत्तर प्रदेश भारत में नेपाल, उत्तर पश्चिम भारत और उत्तरी पाकिस्तान में फैली है। पहाड़ियों की औसत ऊंचाई 900 से 1200 मीटर तक है। हिमालय के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। हिमालय को चार श्रेणियों में विभाजित किया गया है। पहली ट्रांस हिमालय, दूसरी बृहद हिमालय, तीसरी मध्य या लघु हिमालय, फोर्थ शिवालिक। शिवालिक की ऊंचाई 900 मीटर से 1200 मीटर है। इसकी चौड़ाई 10 किलोमीटर से 50 किलोमीटर तक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ए रहा, भारत में इनमें से कौन सा राज्य नर्मदा नदी घाटी का हिस्सा नहीं है? आपकी ऑप्शन है मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात या महाराष्ट्र। इसका सही आंसर है राजस्थान। नर्मदा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के अमरकंटक के मैकाल पहाड़ी से हुआ है। इसका मुहाना खंबात की खाड़ी में होता है। इसकी लंबाई 1312 किलोमीटर है। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा नर्मदा नदी को कहा जाता है। नर्मदा नदी की कुछ मुख्य परियोजनाएं मध्य प्रदेश में बरगी डैम नर्मदा परि नर्मदा नदी पर स्थित है। गुजरात में सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर स्थित है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, अंडमान निकोबार से कौन सी जनजाति संबंधित है? आपकी ऑप्शन है कुर्रा, ओंगी, मुंडा या कोल।
इसका सही आंसर है ओंगी। ओंगी एक अंडमानी आदिवासी जनजाति समूह है। ये बंगाल की खाड़ी के दक्षिण में हिंद महासागर में स्थित है। यह द्वीप 572 छोटे बड़े द्वीप से मिलकर बना है। इसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ए रहा। निम्नलिखित शहरों में से कौन सा दिल्ली के निकटतम देशांतर पर स्थित है? आपकी ऑप्शन है बंगलोर, हैदराबाद, नागपुर या पुणे। इसका सही आंसर है बंगलोर। दिल्ली का देशांतर 77.1025 पूर्वी है और बंगलुरु का देशांतर 77.4946 पूर्वी है। प्रधान यमयोत्तर रेखा के पूर्व और पश्चिम अनेक काल्पनिक अर्धवृत्त खींचे गए, जिन्हें देशांतर रेखा कहा जाता है। इनकी संख्या 360 है। भारत का मानक समय 82 डिग्री पूर्वी देशांतर से मापा जाता है, जो कि ग्रीनविच से साढ़े पांच घंटे आगे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ए रहा। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जो साइड में बेल आइकन बटन है उसे प्रेस जरूर करें, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक तुरंत पहुंचती रहे। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ए रहा। किस देश की सीमा विक्टोरिया झील को स्पर्श नहीं करती है? आपकी ऑप्शन है केन्या, तंजानिया, ब्राजील या जोम्बिया। इसका सही आंसर है जोम्बिया। यह अफ्रीका की सबसे बड़ी झील और दुनिया की सबसे बड़ी उष्णकटिबंधीय झील है। इस झील से नील नदी का उद्गम होता है। विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ए रहा। भारतीय राज्यों के निम्नलिखित में से किस समूह से कर्क रेखा गुजरती है? आपके ऑप्शन है राजस्थान, झारखंड, पश्चिम बंगाल या मिजोरम। आपका सेकंड ऑप्शन है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड या पश्चिम बंगाल। आपका थर्ड ऑप्शन है राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल या उड़ीसा। आपका फोर्थ ऑप्शन है मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, असम या पश्चिम बंगाल।
इसका सही आंसर है राजस्थान, झारखंड, पश्चिम बंगाल और मिजोरम। भूमध्य रेखा के समांतर 23 वन बाई टू उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहते हैं। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती हैं, जिनके नाम है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा या मिजोरम। इन आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ए रहा, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? आपकी ऑप्शन है कोटा चंबल नदी, भुवनेश्वर महानदी, जबलपुर नर्मदा नदी या सूरत ताप्ती नदी। इसका सही आंसर है भुवनेश्वर महानदी। महानदी भुवनेश्वर उड़ीसा राज्य की राजधानी है। महानदी तट पर उड़ीसा का प्रसिद्ध नगर कटक स्थित है। उड़ीसा महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ के सिहावा पहाड़ी से हुआ है। इसका मुहाना बंगाल की खाड़ी में हुआ है। महानदी को उड़ीसा का शोक भी कहा जाता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ए रहा, भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल कितने देशों के साथ अपनी सीमा को बनाता है? इस आपकी ऑप्शन है एक, दो, तीन या चार। इसका सही आंसर है तीन। यह तीन देश भूटान, बांग्लादेश, नेपाल से सीमा साझा करता है। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है और यहाँ की सीएम ममता बनर्जी हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ए रहा, चक्रवात बनने का कारण होता है। आपकी ऑप्शन है उच्च दबाव और तापमान, कम दबाव, कम तापमान या उच्च घनत्व और तापमान। इसका सही आंसर है कम दबाव। चक्रवात चक्कदार हवाएं होती हैं जिसका केंद्र में निम्न दाब और बाह्य भाग उच्च दाब होता है। इनकी दिशा उत्तरी गोलार्ध में वातावर्त और दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणावर्त होती हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ए रहा, कश्मीर बारहसिंगा निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? आपकी ऑप्शन है दाचीगाम, काजीरंगा, गिर या रणथंभौर।
इसका सही आंसर है दाचीगाम। इस उद्यान की स्थापना 1981 में हुई, जो कि श्रीनगर में के समीप स्थित है। दाचीगाम कभी-कभी आईएएस के एग्जाम्स में यह क्वेश्चन पूछा गया है कि दाचीगाम का नाम किस नाम से रखा गया है, तो इसकी, इसका आंसर है कि दाचीगाम का मतलब 10 गांव होता है। उन 10 गांव की याद में इस पार्क का नाम दाचीगाम रखा गया है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, नासिक किस नदी के किनारे बसा हुआ है? आपके ऑप्शन है गोदावरी, नर्मदा, ताप्ती या क्षिप्रा। इसका सही आंसर है गोदावरी। गोदावरी नदी का उद्गम त्र्यंबकेश्वर नासिक से हुआ है। इसका जलग्रहण क्षेत्र महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश करता है। इसका मुहाना बंगाल की खाड़ी में होता है। गोदावरी नदी की लंबाई 1465 किलोमीटर है। यह दक्षिण की गंगा भी के नाम से भी जाना जाता है। गोदावरी एक प्रायद्वीपीय नदी है और इस पर दो परियोजनाएं मुख्य रूप से स्थित हैं, जो इस प्रकार है। पोचमपाद परियोजना कर्नाटक में गोदावरी नदी पर स्थित है। जायकाबाड़ी परियोजना महाराष्ट्र में गोदावरी नदी पर स्थित है। यह परियोजनाएं गोदावरी नदी की मुख्य परियोजनाओं में से एक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए ये रहा, भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा का सीमांकन किसने किया? आपकी ऑप्शन है मैकमोहन, लॉर्ड डुरंड, रेडक्लिफ या इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही आंसर है रेडक्लिफ। रेडक्लिफ लाइन 17 अगस्त 1947 को भारत विभाजन के बाद भारत और पाकिस्तान सर सिरिल रेडक्लिफ की अध्यक्षता में सीमा आयोग द्वारा रेखा का निर्धारण किया गया था। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ए रहा, खड़कवासला बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन है पंजाब, उड़ीसा, कर्नाटक या महाराष्ट्र। इसका सही आंसर है महाराष्ट्र। खड़कवासला बांध महाराष्ट्र के पुणे में मुथा नदी पर बनाया गया है। यह 1.6 किलोमीटर लंबा है। इस बांध के निर्माण से खड़कवासला झील की उत्पत्ति हुई है। महाराष्ट्र के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। यहाँ की शीतकालीन राजधानी नागपुर है। महाराष्ट्र के प्रेजेंट सीएम उद्धव ठाकरे जी हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ये रहा, निम्नलिखित में से कौन सा डोलड्रम क्षेत्र के रूप में पहचाना जाता है? आपकी ऑप्शन है भूमध्य रेखीय निम्न दाब क्षेत्र, उष्णकटिबंधीय उच्च दाब क्षेत्र, ध्रुवीय क्षेत्र या इनमें से कोई भी नहीं। इसका सही आंसर है भूमध्य रेखीय निम्न दाब क्षेत्र। भूमध्य रेखा के 0 से 5 उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश से अत्यधिक शांत क्षेत्र का निर्मित होता है, जिसे डोलड्रम कहा जाता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जलाशय चंबल, चंबल नदी पर बना हुआ है? आपकी ऑप्शन है नागार्जुन सागर, रिहंद, विंध्य सागर या राणा प्रताप सागर। इसका सही आंसर है राणा प्रताप सागर। मध्य प्रदेश के प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना चंबल है, जिसका प्रारंभ 1954 में हुआ। इसके तहत गांधी सागर योजना, राणा प्रताप सागर योजना एवं जवाहर सागर योजना का निर्माण किया गया है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ए रहा। बिहार का डालमिया नगर किस उद्योग हेतु प्रसिद्ध है? आपकी ऑप्शन है सीमेंट, रेशम, चमड़ा या जूट। इसका सही आंसर है सीमेंट। बिहार की राजधानी पटना है। बिहार की विधानसभा सीट 243 है। बिहार का राष्ट्रीय उद्यान वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ए रहा। वायुमंडल में हवा की आर्द्रता निर्भर करती है। आपकी ऑप्शन है तापमान, स्थान, मौसम या उपरोक्त सभी। इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी। वायुमंडल में उपस्थित जल वाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहा जाता है। वायुमंडल के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। वायुमंडल को अन्य पांच भागों में बांटा गया है। पहला क्षोभ मंडल, दूसरा समताप मंडल, तीसरा मध्य मंडल, चौथा आयन मंडल और लास्ट बाह्य मंडल। ओजोन परत हमारी समताप मंडल में ही स्थित है। यदि आपको हमारी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन क्वेश्चन के साथ पसंद आ रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और जो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन है उसे प्रेस जरूर करें, जिससे हमारी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आप तक तुरंत पहुंचती रहे। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ये रहा। निम्नलिखित में कौन सी पवनें सहारा मरुस्थल से भूमध्य सागरीय क्षेत्र की ओर बहती हैं? आपकी ऑप्शन है सिरोको, लू, फोहन या मिस्ट्रल।
इसका सही आंसर है सिरोको। ये गर्म पवन है। इस पवन को इजिप्ट में खमसिन के नाम से भी जाना जाता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ए रहा। भारत में सबसे लंबी रेल सुरंग है। आपकी ऑप्शन है करबला, पीर पंजाल, रोहतांग या नाटूवाड़ी। इसका सही आंसर है पीर पंजाल, जिसकी लंबाई 11.215 किलोमीटर है। इसे बनिहाल रेल सुरंग भी कहते हैं। यह एशिया की दूसरी सबसे बड़ी सुरंग है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मिट्टी जो पानी को बनाए रखने की क्षमता रखती है उसे क्या कहा जाता है? आपकी ऑप्शन है लेटराइट मृदा, रेगिस्तान मिट्टी, रेगुर मिट्टी या लाल मिट्टी। इसका सही आंसर है रेगुर मिट्टी। ज्वालामुखी के लावा की अपेक्षा अपरदन से काली मिट्टी का निर्माण होता है। इसका काला रंग टिटेनीफेरस ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है। इसमें आयरन, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, चूना और पोटास की अधिकता होती है। रेगुर मिट्टी के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। रेगुर मिट्टी को काली मिट्टी या कपासी मिट्टी भी कहा जाता है। भारत में इसका विस्तार मालवा के पठार क्षेत्र में पाया जाता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ए रहा। प्लीज फ्रेंड्स वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए जिससे हमारी वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचती रहे। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, भूकंप की घटना अक्सर किस सतह पर होती है? आपके ऑप्शन है प्लेट सतह, समुद्र तट, प्लेट के किनारों या उपयुक्त सभी। इसका सही आंसर है प्लेट के किनारों। पृष्ठ की भूपृष्ठ, पृथ्वी के भूपृष्ठ का हिलना या कंपन होना भूकंप कहलाता है। इसका तीव्रता का मापन सिस्मोग्राफ यंत्र से होता है। अधिकतर क्वेश्चन ऐसे बनता है कि भूकंप का भूकंप का मापन किस यंत्र के द्वारा किया जाता है, तो इसका सही आंसर सिस्मोग्राफ यंत्र होता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ए रहा। गुटेनबर्ग असंबद्धता पृथ्वी की किन दो परतों के बीच है? आपकी ऑप्शन है क्रस्ट और मेंटल, मेंटल और कोर, ऊपरी और निचला मेंटल या आंतरिक और बाह्य कोर। इसका सही आंसर है ऊपरी और निचला मेंटल। असंबद्धता एक काल्पनिक रेखा है जो संगठन ताप दाब में परिवर्तन की प्रदर्शित करता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ए रहा। विश्व में सबसे गहरी खाई किस महासागर में है?
आपकी ऑप्शन है प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर या आर्कटिक महासागर। इसका सही आंसर है प्रशांत महासागर। यह अमेरिका को एशिया से पृथक करता है। इसका क्षेत्रफल 165 2 लाख किलोमीटर है। प्रशांत महासागर सभी महासागरों में सबसे बड़ा महासागर है। इसमें सबसे गहरा स्थान मेरियाना गर्त है, जो कि प्रशांत महासागर में स्थित है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ए रहा। इनमें से कौन सा भारत का सर्वोच्च शिखर है? आपके ऑप्शन है गुरु शिखर, कंचनजंगा, अन्नपूर्णा या माउंट केटू। इसका सही आंसर है माउंट केटू। विश्व का दूसरा सर्वोच्च शिखर है, जिसकी ऊंचाई 8611 मीटर है। यह कश्मीर के काराकोरम पर्वत में स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा शिखर माउंट एवरेस्ट को माना जाता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ए रहा। यह हमारी वीडियो का लास्ट एमसीक्यूज है। यहाँ पर आज हमारी वीडियो का हंड्रेडवा क्वेश्चन ये रहा। इसके बाद आप सभी लोगों के लिए एक स्पेशल क्वेश्चन रखा गया है, जिसका आप आंसर सभी लोग कमेंट बॉक्स में वीडियो के खत्म होने के बाद जरूर देंगे। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाली नदी है। आपकी ऑप्शन है कृष्णा, कावेरी, गोदावरी या ब्रह्मपुत्र। इसका सही आंसर है ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम तिब्बत के मानसरोवर झील से हुआ है। इसका मुहाना बंगाल की खाड़ी में होता है। इसकी लंबाई 2900 किलोमीटर है। इसके अन्य नाम चीन में यारलुंग जैगबो, बांग्लादेश में जमुना और भारत में इसे ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। चलिए तो अब हम अपना स्पेशल क्वेश्चन देखते हैं। स्पेशल क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए ये रहा। निम्नलिखित में से भारत में ही उत्पन्न होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए कि भारत में ही उत्पन्न होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? आपकी ऑप्शन है ब्रह्मपुत्र, गंगा, यमुना या गोदावरी। इसका, इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और यहाँ आज हमारे 100 एमसीक्यूज की सीरीज समाप्त होती है। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई।